Welcome to mastermind of GK. दोस्तों, अगर आप जीविका में OFFICE ASSISTANT, सीसी तथा एसी के लिए फॉर्म भरे हैं तो दोस्तों इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहें, क्योंकि ये वीडियो है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम 40 प्रश्न पे डिस्कस करेंगे जो कंप्यूटर से संबंधित है। दोस्तों इसमें आपको एमएस ऑफिस, एक्सेल तथा पावर पॉइंट से प्रश्न शामिल किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर दबाएं। ठीक है दोस्तों, चलिए तो इस वीडियो का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है दोस्तों? पहला प्रश्न है कि एमएस एक्सेल में डाटा सॉर्टिंग का ऑप्शन किस टैब में उपलब्ध होता है। ठीक है दोस्तों, कि एमएस एक्सेल में डाटा सॉर्टिंग का ऑप्शन किस टैब में उपलब्ध होता है? तो कौन सा टैब में उपलब्ध होता है? होम टैब में उपलब्ध होता है। दोस्तों आप चाहे तो वीडियो को रोक कर करके इसे नोट कर लीजिए एक नोटबुक में और उसे 2-3 बार रिपीट करिए, पर डे देखिए 2-4 दिन तक पूरा याद हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए तो अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि एमएस एक्सेल में जो की संशोधन के काम में आती है वह है, तो कौन सा की है दोस्तों? F2 है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि एमएस एक्सेल 2010 में किसी भी वर्कशीट का नाम मैक्सिमम कितने कैरेक्टर में हो सकता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि एमएस एक्सेल 2010 में किसी भी वर्कशीट का नाम मैक्सिमम कितने कैरेक्टर का में हो सकता है? तो कितने कैरेक्टर में हो सकता है? 31। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दिए दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि बाय डिफॉल्ट सेल में एंटर नंबरिक वैल्यू का अलाइनमेंट क्या होता है? तो क्या होता है? राइट अलाइन होता है। ठीक है दोस्तों, फिर से देख लीजिए कि बाय डिफॉल्ट सेल में एंटर नंबरिक वैल्यू का अलाइनमेंट क्या होता है? तो राइट अलाइन होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है एमएस एक्सेल 2010 किस पैकेज में होता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि एमएस एक्सेल 2010 किस पैकेज में होता है? तो किस पैकेज में होता है? एमएस ऑफिस में होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि आसानी से पढ़ने के लिए किसका उपयोग कर सूचना को हॉरिजॉन्टल रो और वर्टिकल कॉलम में व्यवस्थित किया जाता है? ठीक है दोस्तों, कि आसानी से पढ़ने के लिए किसका उपयोग कर सूचना को हॉरिजॉन्टल रो और वर्टिकल कॉलम में व्यवस्थित किया जाता है? तो टेबल का। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि एक पृथक शीट के सेल से आंकड़ों को प्राप्त करना क्या कहलाता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि एक पृथक शीट के सेल से आंकड़ों को प्राप्त करना क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है?
रेफ्रेशिंग कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? रेफ्रेशिंग। ठीक है, रेफ्रेशिंग कहलाता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि एमएस एक्सेल में किसी फंक्शन को डालने के लिए किस संक्षिप्त कुंजी प्रयोग में लाई जाती है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है दोस्तों कि एमएस एक्सेल में किसी फंक्शन को डालने के लिए किस संक्षिप्त कुंजी प्रयोग में लाई जाती है? तो कौन सा संक्षिप्त कुंजी प्रयोग में लाई जाती है? Shift plus F3। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि एमएस एक्सेल में ABC कार्य प्रयुक्त होता है। ठीक है दोस्तों, कि एमएस एक्सेल में जो ABC कार्य प्रयुक्त होता है तो किसके लिए? किसी संख्या का निरपेक्ष मान हेतु। किसके लिए? किसी संख्या का निरपेक्ष मान हेतु होता है। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि एमएस एक्सेल 2010 में बाय डिफॉल्ट कितनी सीट होती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि एमएस एक्सेल 2010 में बाय डिफॉल्ट कितनी सीट होती है? तो कितनी सीट होती है? 3। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि एमएस एक्सेल में बनने वाली सीट को क्या कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि एमएस एक्सेल में बनने वाली सीट को क्या कहा जाता है? तो स्प्रेडशीट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्प्रेडशीट कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि पावर पॉइंट को रन करने के लिए रन विंडो में क्या टाइप किया जाता है? ठीक है, कि पावर पॉइंट को रन करने के लिए रन विंडो में क्या टाइप किया जाता है? तो क्या टाइप किया जाता है? पावर PNT। ठीक है दोस्तों, पावर PNT। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कौन सा dialogue box power point load करते समय स्क्रीन पर प्रदर्शित होता है? VVI question है ये कि कौन सा dialogue box power point load करते समय स्क्रीन पर प्रदर्शित होता है? तो कौन सा? Task pane. कौन सा? Task pane. चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि क्लिप आर्ट है, क्लिप आर्ट क्या है? तो क्या है देख लीजिए, ग्राफिकल सूचना और विचारों का दृश्य होता है। ठीक है दोस्तों, क्लिप आर्ट है जो ग्राफिकल सूचना और विचारों का दृश्य होता है। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि ऑब्जेक्ट को डुप्लीकेट बनाने की शॉर्टकट की है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि ऑब्जेक्ट को डुप्लीकेट बनाने की शॉर्टकट की है। शॉर्टकट की क्या है? Control+D। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि कौन सी कुंजियों के संयोजन से पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण में नया स्लाइड जोड़ा जा सकता है? क्वेश्चन फिर से देखिए कि कौन सी कुंजियों के संयोजन से पावर पॉइंट पर प्रस्तुतिकरण में नया स्लाइड जोड़ा जा सकता है? तो क्या हो जाएगा? Control+M। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं।
कह रहा है कि पावर पॉइंट में नया प्रेजेंटेशन सदैव किस पर आधारित होता है? पावर पॉइंट में नया प्रेजेंटेशन सदैव किस पर आधारित होता है? तो किस पर आधारित होता है? ब्लैंक प्रेजेंटेशन पर। ठीक है, किस पे आधारित होता है? ब्लैंक प्रेजेंटेशन पर आधारित होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि स्लाइड शो की शॉर्टकट की होती है। स्लाइड शो की शॉर्टकट की होती है, कौन सी की होती है? तो F5 होती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि किसी सेल में किए गए कार्य में संशोधन करना क्या कहलाता है? ठीक है दोस्तों, कि किसी सेल में किए गए कार्य में जो संशोधन होता है वो क्या कहलाता है? तो रेंज कहलाता है। क्या कहलाता है? रेंज। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। देखिए स्लाइड में किसी पिक्चर को रिकलर करने की कमांड है। ठीक है, कि स्लाइड में किसी पिक्चर को रिकलर करने की कमांड है, तो कौन सा क्या कमांड है? फॉर्मेट, उसके बाद पिक्चर, फिर रिकलर। ठीक है, कौन सा कमांड है? Format, picture, recolor. चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि MS power point का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार ये एग्जाम में पूछा जा चुका है कि MS power point का प्रयोग किया जाता है, किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो प्रेजेंटेशन हेतु। किसके लिए? प्रेजेंटेशन हेतु। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि हम हमारी प्रेजेंटेशन में वीडियो नहीं डाल सकते हैं। इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों कि क्या हम हमारी प्रेजेंटेशन में वीडियो नहीं डाल सकते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा जो बी, यानी गलत, नहीं डाल सकते हैं। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, कि हम हमारी प्रेजेंटेशन में वीडियो नहीं डाल सकते हैं, तो क्या कर, इसका आंसर हो जाएगा बी, गलत है, डाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, कहने का मतलब हो गया कि हम हमारी प्रेजेंटेशन में वीडियो डाल सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि डिलीट कमांड द्वारा किस प्रकार की स्लाइड को हटाया जा सकता है? डिलीट कमांड द्वारा किस प्रकार की स्लाइड को हटाया जा सकता है? तो करंट स्लाइड को हटाया जा सकता है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एक बार फिर से कि डिलीट कमांड द्वारा किस प्रकार की स्लाइड को हटाया जा सकता है? तो करंट स्लाइड को हटाया जा सकता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन किस एप्लीकेशन प्रोग्राम का हिस्सा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है वो किस एप्लीकेशन प्रोग्राम्स का हिस्सा है? तो किसका है? MS office का है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि रूलर स्लाइड किस ओर प्रदर्शित होती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि जो रूलर स्लाइड है वो किस ओर प्रदर्शित होती है? तो ऊपर और बाएं, यानी टॉप एंड लेफ्ट। ठीक है, रूलर स्लाइड किस ओर प्रदर्शित होता है? तो टॉप एंड लेफ्ट, अर्थात ऊपर और बाएं। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कह रहा है कि कौन सी कमांड स्लाइड में लिखे टेक्स्ट को स्वतः ठीक करता है। बहुत ही VVI question है दोस्तों कि कौन सी कमांड है जो स्लाइड में लिखे टेक्स्ट को स्वतः ठीक करता है, तो कौन सा कमांड है? Auto correct. क्या है? Auto correct. चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में ध्वनि का समावेश कर सकते हैं। जी हाँ, कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जो ए हो जाएगा। ठीक है, कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में ध्वनि का समावेश कर सकते हैं, तो कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। स्लाइड लेआउट कमांड किस टाइप के अंतर्गत आता है? जो स्लाइड लेआउट कमांड है वो किस टाइप के अंतर्गत आता है? तो इंसर्ट टाइप के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि एमएस पावर पॉइंट में अधिकतम जूम कितने प्रतिशत हो सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इस तरह का प्रश्न हमेशा पूछा जाता है कि एमएस पावर पॉइंट में अधिकतम जूम कितने प्रतिशत हो सकता है? तो कितना? 400% हो सकता है। ठीक है दोस्तों, कितना? 400%। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि प्रेजेंटेशन स्लाइड के टेक्स्ट की मैक्सिमम साइज होती है। प्रेजेंटेशन स्लाइड के टेक्स्ट की मैक्सिमम साइज होती है कितना? 96। कितना होती है? 96। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि कौन सी कीज दबाने पर स्लाइड समाप्त हो जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सी कीज दबाने पर स्लाइड समाप्त हो जाता है, तो कौन सा? एस्केप की। कौन सा? एस्केप की। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि एमएस पावर पॉइंट का उपयोग होता है। ठीक है दोस्तों, पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि एमएस पावर पॉइंट का उपयोग होता है किसके लिए? प्रस्तुतिकरण के कार्यों के लिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि एमएस पावर पॉइंट का उपयोग होता है किसके लिए? तो प्रस्तुतिकरण के कार्यों में। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं। करा कौन से टेप द्वारा पावर पॉइंट में साउंड इंसर्ट करवा सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी है दोस्तों कि कौन से टेप द्वारा पावर पॉइंट में साउंड इंसर्ट करवा सकते हैं, तो कौन सा टाइप के द्वारा? एनिमेशन टाइप के द्वारा। ठीक है दोस्तों, एनिमेशन टाइप के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि ड्रॉप कैप ऑप्शन होता है एमएस वर्ड के किसमें होता है, किस मेन्यू में होता है? कि ड्रॉप कैप ऑप्शन होता है एमएस वर्ड के किस मेनू में? तो फॉर्मेट मेनू में होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि कोई बटन क्या काम करता है इसके बारे में विस्तृत वर्णन प्रदान करता है। कौन प्रदान करता है? ठीक है दोस्तों, कि कोई बटन क्या काम करता है इसके बारे में विस्तृत वर्णन प्रदान करता है, तो कौन विस्तृत वर्णन प्रदान करता है? Super tool tip. कौन? Super tool tip. चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि टेक्स्ट को पेस्ट करने की शॉर्टकट कुंजी होती है। सभी जानते होंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि टेक्स्ट को पेस्ट करने की शॉर्टकट कुंजी होती है, तो Ctrl+V। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कह रहा है कि शब्दों को, देखिए यहाँ पर मिस्टेक हुआ है दोस्तों, यहाँ पर शब्दों होगा कि शब्दों को गहरा एवं अंडरलाइन करने का ऑप्शन पाया जाता है, किस बार में पाया जाता है? ठीक है दोस्तों, शब्दों को गहरा एवं अंडरलाइन करने का ऑप्शन पाया जाता है किस बार में? तो फॉर्मेटिंग टूल बार में। ठीक है दोस्तों, फॉर्मेटिंग टूल बार में। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि एमएस वर्ड में शब्दों के नीचे लाल रंग की तरंगित रेखा दर्शाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। कह रहा है कि एमएस वर्ड में शब्दों के नीचे लाल रंग की तरंगित रेखा को दर्शाता है, तरंगित रेखा को दर्शाता है क्या? तो वर्तनी में अशुद्धि। ठीक है दोस्तों, एक बार फिर से देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि एमएस वर्ड में शब्दों के नीचे लाल रंग की तरंगित रेखा किसको दर्शाता है? तो किसको दर्शाता है? वर्तनी में अशुद्धि। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि डॉक्यूमेंट को स्वतः सही करने के लिए हम किस का उपयोग करते हैं? पहले भी डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों, डॉक्यूमेंट को स्वतः सही करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो किसका उपयोग करते हैं? Auto correct feature. किसको? Auto correct feature. ठीक है दोस्तों, एक बार फिर देख लीजिए, डॉक्यूमेंट को स्वतः सही करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? तो किसका उपयोग करते हैं? Auto correct feature. चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि वर्ड में एक फाइल कहलाती है, एमएस वर्ड में एक फाइल कहलाती है, क्या कहलाता है दोस्तों? तो टेम्पलेट कहलाती है। ठीक है, फिर से देख लीजिए, वर्ड में एक फाइल कहलाती है, क्या कहलाती है? टेम्पलेट। चलिए इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है दोस्तों कि डॉक्यूमेंट में चिन्हित की हुई निश्चित लोकेशन पर पहुंचने के लिए इसका उपयोग होता है, किसका उपयोग होता है? ठीक है दोस्तों, कि डॉक्यूमेंट में चिन्हित की हुई निश्चित लोकेशन पर पहुंचने के लिए किसका उपयोग होता है? तो बुकमार्क का उपयोग होता है। ठीक है दोस्तों, तो 40 महत्वपूर्ण प्रश्न था दोस्तों। अगर आप एग्जाम के प्रति सीरियस है दोस्तों तो इस सभी प्रश्न को 2-3 बार रिपीट करके याद कर लें। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे मैं फिर मिलता हूं। देखने के लिए thank you, धन्यवाद।